आज आपको बड़ा अपना अनुख़ा अनुभब बताता हूं मैं जीवन में किस तरह से मेरा जीवन चला था और कब मैंने मन चाही सफलता जो मेरी इच्छा थी वो प्रापत हुई किस लाओ से किस टेकनीक से प्रापत हुई उसी टेकनीक का आप भी उसको फॉलो करें और निश्चित रूप से चाहे आपकी ये इच्छा क्यों न हो कि चंद्रमा पे घर बनाना है वो भी पूरण होती है ये निश्चित है क्यूंकि यही कुद्रत के नियम है कुद्रत के नियम काम करते हैं हर चीज के पीछे यदि आप अंधेरे में तीर मारते रहेंगे तो भागया से लग गया लग गया यदि लाइट जलाके तीर मारेंगे तो 90 प्रसेंट चांस है कि आपका तीर लग जाएगा निश्चित बेख ठोड़े से प्रयास से तो लगी जाता है तो मैंने जान करके तीर मारे थे समझ कर के विज्ञान को, किसको law of attraction कहते हैं, किसको अवचेतनमन की programming, रेकी शक्ती क्या है, उर्जा healing क्या है, रेकी healing क्या है, ध्यान साधना क्या है, उस सब को समझ के मैंने, या ये कहलें कि उस ताइम पे समझ रहा था क्यूंकि एक दिन में सीखा नहीं जाता, मैंने उस ताइम पे अभी रेकी सिखी थी, और ये सब नियम जाने थे, मेरी साथ क्या हुआ था, कि मैंने अभी पढ़ाई के बाद, मेरे उपर जमेवारी थी काफी तो घर की, तो मैंने कारोबार करना शुरू किया, कारोबार करना शुरू किया, जैसे मैंने कारोबार शुरू किया, तो उस त पैसों का गुच्छा पढ़ा है और कहीं रखके जाना कोई तीसरा आदमी है तो मैं उसको बोल के जाता था कि भईया यह पैसे पढ़ें जरा धृहान रखना मैं 10 मिनट में आ गया मैं सोचता ही निए कि गहरी निश्टा इमानदारी थी चेतना में प्रमातुमा की क्रिपा से तो उसी के कारण बड़ा भिलकर नुपसान हुआ मैंने कारोबार किया और दिल्ली जाता था मैं सामान लाने होँसेल में करता था काम तो दिल्ली वालों ने क्या किया मुझे जब सामान लेके आता था दिखा देते थे और जब सामान आता था उसमें इटे इट रोडे बज़री मिट्टी भर के भेई देते थे ऐसे ऐसे काम हुए तो मैं लाखों के करदे के नीचे आ गया और मेरे साथ कई बार ऐसा हुआ सामान दिखाया उन्होंने कुछ डाल दिया मिट्टी उठा के पत्थर डाल दिये बजन बढ़ा दिया ऐसे काम मेरे साथ हुए तो लाखों के करदे के नीचे मैं आ गया जब करदे के नीचे आ गया लाकुर्पे के फिर उस समय पे continue ये काफी साल तक चलता रहा फिर मुझे रेकी का प्रमात्मा ने बच्पन में ही कही न कही शब्द सुना दिया था कि रेकी नाम की शक्ति है मैंने खाली बच्पन में सुना था तो मेरे एकदम आकर्शन सा जाग गया था बविश्या में जो आपको करना होता है उसके प्रती कहीं न कहीं एक शब्द सुनके या आपके भीतर लगाब उठ जाता है एक लेवल सीखने की आज से 20-25 साल पुरानी बात है लेकिन आज के लगभग 2 लाग के बराबर है उस टाइम का पैसा मेरे लिये और आज का जब देखता हूँ तो इतना पुरानी वो बात है तो मेरे पास 21 सो भी नहीं होता था तो मेरी एक द्रेड इच्छा थी उस इच्छा के कारण प्रमात्मा ने किरपा की और मैं एक लेवल सीखने चला गया तो उन्हें कुछ चीज़ें समझाई और मैंने आके प्रैक्टिस की करकरा के किसी तरह मैंने दूसरा लेवल फिर सीखा फिर उसकी फीस और बढ़ जाती थी लेवल के हिसाब से दूसरे लेवल में बहुत चीज़ें समझ में आगई एक चीज़ ये समझ में आई कि रेकी यदि मैंने सीख ली तो मैं जीवन में जो चाहता हूँ वो मिल जाएगा और दूसरा लेवल सीखने के बाद मैंने आके प्रैक्टिस करना शुरू कर दी मैंने पंपलेट बना के इस्तिहार बना के चपवा के लगवा दिये धरुदक की बिमारियों का इलाज भूता है वहां बहुत लोग जैसे जैसे आप कुछ काम करते हैं उसका रिजल्ट दिखता है तो आटोमेटिकली भीड आने लगती है तो कुछी दिन में बहुत ज़्यादा भीडे कठी होने लग गई मेरे पास थोड़े बहुत ही मैंने पंपलेट चपवाई थे लेकिन भीड एक व्यक्ति ठीक होता था वो दूसरे 10 को बता था 10 आके 50 को मैं तो वहां पे 10 बज़े आता था लोग 6 बज़े आके बैठ जाते थी तो अभी की उस टाइम पे मेरे को इतनी रेकी भी नहीं थी आती और इतना पता भी नहीं था स्टार्टिंग की बात है तो करते करते वो क्या हुआ कि लोगों का इलाज करते करते जब दूसरों का इलाज करते हैं और आप perfect नहीं होते तो दूसरों की negativity अपने भीतर जमा हो जाती है दूसरों का पच्रा अपने अंदरे कठा हो जाता है तो मैं उससे इतना प्रिशान होने लग गया इतना प्रिशान पूरी पूरी रात मैं तड़सा था सो नहीं पाता था दिन में लोगों के प्रेत बगा दिये negativity हटा दी वो रात को मेरे को घेज लेती थी तो कुछ टाइम तक तो मैंने ये किया चार-छे महिने तक फिर इतनी भीड आने लग गई मेरे बश के बाहर हो गया कि इसका मैं कैसे इलाज करूँ वो एक दम से मैंने शटर बंद कर दिया तो फोन नमबर भी वो बंद कर दिया पूरी तरह से उसको बंद कर दिया जेलना मुश्किल हो गया सैकड़ों लोगों की आप कैसे काम करेंगी अभी प्रफेक्ट भी नहीं था तो उसके बाद लोगों की इतने इन अग्टिविटी मेरे अंदर इकठी हो गए इतना भार आ गया मेरे उपर दूसरे का इलाज हो रहा है तो उसको मेरा जा रहा है कुछ ना कुछ और उसका भी कच्रा मेरे अंदर आ रहा है उसको मैंने कई वर्षों तक जेला, मेरे सर के उपर वो जितना मेरे अंदर ग्यान था, उसके उपर भी परदा पड़ गया, जितना ग्यान था, कि रेकी से कैसे कैसे मैं ये सब मैनिफेस्ट कर सकता हूँ, वो सारा परदे के नीजे चला गया मैं जानता था, लेकिन उपर से तमल से कठा हो गया लोगों का, तो मैं मेरे उपर लाखों का करजा था, मैंने फिर धीरे धीरे ध्यान साथना अपनी नहीं छोड़ी वो मैं करता रहा, रेकी जितनी होती थी मैं करता था, गंटा दो गंटे, जितनी मेरे से हो चकी चार गंटे मैं अपनी तरफ से लगा रह उस टाइम का वो करजा बहुत बड़ा था आज का करोडों का तो उस टाइम का इतना करजा था आज किसी के ऊपर दो तिन करोडों रुपया करजा हो जाए उस टाइम पर मेरा वो हाल था तो मैंने एक बार करके गोल धारण किया कि 31 मार्च के दिन मेरे पास बैंक में इतने ला मैं बच्पन में ही था जादा उम्र भी नहीं कि मेरी समझ भी नहीं थी तो सारा उनके पास चला गया भरना मेरे को था उस समय पर जोक छुआ कि मैंने एक लक्षे दारण किया 31 मार्च के दिन मैंने स्काइब लियू टी अपनी शर्ट पहनी हुई या और मेरा ये गोल पूरा था कि होगा तो इसी से होगा रेकी के द्वारा ही होगा और निश्चित हो जाएगा एक साल मैंने किया तो गलती कहां पे होती थी उधर तो मैं हीलिंग कर देता था दूसरी तरफ नेगटिव फीलिंग करता था जब याद आता था ओ इतना करजा ये कैसे उतारे उतार आती थी मैं नेगटिव फील करता था कि पैसा मेरे पास आज है नहीं और इतना देना है उस नेगटिव फील करने के कारण उसकी लेंथ भी उतनी हो जाती थी पहले साल में गोल फेल हो गया क्योंकि मैं नेगटिव फील करता रहा प्रैक्टिस कर करके समझ में आता है दूस इसी के दोरा उतरेगा और फिर मैं दूसरे साल लग गया दूसरे साल किया फिर ऐसी ही गलतियां कहीं ना कहीं करता था कोई ना कोई मेरे को याद करवा देता था मैं भुलाने की कोशिश करता था कि लाखों का करदा है छोड़ दो सिर्फ ध्यान कहा रखाना है रेकी के उपर कि रेकी से मैं इसको अपनी हील कर रहा हूँ और उससे मेरी समस्या दूर हो जाएगी उसको मैं आनंद से हील करके बैठ जाता था तो जितनी positivity पैदा होती थी healing से वो दब जाती थी उसके बाद तीसरी बाद फिर वही दूसरे साल फेल हो गया तीसरे साल जब time आया तो मैंने फिर यही किया कि इस बार तों चाहे कोई कुछ भी मुझे कहता रहे मैं उनकी बात यहां से सुनूँगा और यहां से निकाल दूँगा असर ही नहीं करूँगा सीख सीख के समझ में आई negative feel नहीं करना क्योंकि जो मैं दुख चिंता attention feel करता था जो नकार आत्मकता feel करता था उसके करण मेरा goal नहीं पूरा हो पाता था इसलिए वो चीज़ आपको समझाता हूँ कोई बिमार है तो बिमारी को feel ना करे तंदरुस्ती को feel करे वो हो जाएगी आपको और गहराई से जानना है तब तो आपको रेकी का कोर्स कर लेना चाहिए चाहे मेरे पास करें ऑनलाइन चाह कहीं और आपके पास कोई टीचर हो उसके पास सीख लें लेकिन यही जीवन को पार लगाती है तीसरे साल मैंने फिर लक्षे धारन किया मैं अलमारी खोल रहा हूँ और मेरी अकाउंट में इतने पैसे इतने लाग रुपे मौजूद है मैं उसको देखता था और स्काई बल्यू मैंने शर्ट पहनी हुई है 31 मार्ट का दिन है और बैंकों की एननोसी मेरे पास में पड़ी हुई है यही मैं विजुलाइज करता था उसी को बार बार रेकी देता था इसी कल्पना करके एफ्रामेशन देके उसी को हीर करता था तीसरे साल अचानक से कुछ असर हुआ क्योंकि तीसरे साल जब भी कोई याद करवाता था मैं दूसरी तरफ चला जाता था सुनता ही नहीं था और जोर जोर से मन में राम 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 जोर जोर से इस तरह से मन को उनकी बातों से हटा देता था तो मैंने तीसरे साल नेगटिविटी को जो फील करता था उसको मिनिमाइज कर दिया बहुत हीलिंग मेरी बढ़ गई वो उस टाइम का जो करजा आज के करोडों के करजे के बराबर था उस टाइम के कोई सोर्स नहीं थे इतने तो आज के टाइम में किसी ओपर दो करोड उस टाइम पर जो मेरा करजा था वो ऐसा था तो तीसरे वर्ष जब एक दिन शायद दुपहर के बाद का टाइम था मैं अलमारी खोल रहा हूँ अलमारी खोल के मेरे हाथ में बैंक की पास्बुक आई वो भूली गया मैं क्यूंकि काम में रचा रचा वो भूल गया कि मेरा मैनिफेस्ट हो गया है उसके लिए और गहराई से धन्यावाद करूँ तो और बड़े वो चीज़े भूल गया है बैंक की पास्बुक हाथ में आई दो तिन पेपर और उठाए तो एक बैंक की एनोसी एक की दूसरे की तीसरे की अभी एक और का लोन था उसकी एनोसी नहीं ली थी ना ही कलियर किया था वो छोटी रखन थी वो तीनों उतर बैंक की कॉपी और एक दम से दिमाग में चर्थी गूमी यही तो मैं पिछले तीन साल से विजुलाइज कर रहा था और जैसे ही शर्ट के उपर ध्यान किया वो ही कॉटन की बनी हुई मोटी मोटी डबी वाली स्काइबल्यू शर्ट तीन साल लगे और असंभव मेरे लिए संभव हो पाया वो सारा करजा जैसे सोचा था तो एक दम क्यूंकि यकीन तो पहले से गहराई से था लेकिन जब मैनिफेस्ट हुआ कि आज डेट 31 मार्च समय भी वैसा ही सूरज डूपने वाला है दुपहर कम हो गई है और वो सारे पेपर जैसी कलपना करता था सेम टू सेम अपने आप पैदा हो गया मैंने सोचा नहीं था स्काई ब्ली टी शर्ट या शर्ट आज पहनूँगा मैं मैंने सोचा नहीं था अलमारी खोलूँगा तो ये मेरे हाथ में आएगी बैंक की पास्बुक लेकिन जो जो था वो सारा तीन साल लगे मैनिफेस्ट होने में क्यों? क्योंकि उस टाइम पे इतना मैं समझता नहीं था एज बहुत कम थी और जो हम्रे उस टाइम के पूर्स हुए थे वो केवल एक बार में हुए थे कि एक बार में पूरे दिन में बस मुझमानी बता दिया आपको तो उसको आप पकड़ो ना पकड़ो तो वो चीजे सीखने में समझने में दस-पंद्रा साल लग गए तब जाके उस कहराई तक पहुँच पाया तो ये थी मेरी संसारिक जरनी उसके बाद दूसरा जो मेरे जीवन का गोल था वो केवल अध्यातम था उसके सिवा कुछ नहीं तो मुक्या रूप से तो वही है लेकिन संसार में जीने के लिए संसार के पैये को भी बराबर चलाना पड़ता है यदि एक ही तरफ से आपका अध्यातम ही आगे दोड़े का संसार पीछे चूड़ जाएगा फिर साधना करनी मुश्किल हो जाती है लेकिन यदि कोई गहराई से साधना में और साधना के नियम समझे के गहराई में उतरना शुरू कर दे तो संसार उसकी चुटकी में बैठा रहता है यहां चुटकी मारता है और यहां पे जो चाहेगा वो प्रगट होता है साधना ऐसी चीज़ है तो भगवान की पाठ पूजा करें, मंतर जाप करें, रेकी करें, ध्यान करें, कुछ भी करें, लेकिन भगवान से मांगना क्या है? भगवान को मांगें, छोटी-छोटी चीज़े ना मांगें, भगवान को सीधा पकड़ लें, और जब भगवान को पकड़ लेंगे तो बाक कि सारा संसार पीछे हमारी मुठी में होता है धन्यवाद नमस्का